प्यारे बच्चों, आज हम गोपाल कृष्ण गोखले जी के बारे में जानेंगे। गोपाल कृष्ण गोखले जी का जन्म 9 मई सन अठारह ईस्वी को रत्नागिरी के कोटलुक गाँव में हुआ था। उनके पिता कृष्णा राव एवं माता सत्यभामा थीं। गोखले जी को बचपन से ही देश समाज के प्रति निष्ठा, विनम्रता जैसे गुणों की शिक्षा उनके माता पिता से ही मिली थी। पिता की असमय मृत्यु के कारण गोखले जी को शिक्षा प्राप्त करने में अनेकों कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, जिससे उनके बड़े भाई गोविंद जी ने उनको पूरा सहयोग किया। अभाव के चलते कई बार तो उन्हें भूखा रहना पड़ा और सड़क की बत्ती के नीचे बैठकर पढ़ाई भी करनी पड़ी। सन अठारह में मुंबई के एल्फिंस्टन कॉलेज से स्नातक की परीक्षा उत्तीर्ण की। गणित और अर्थशास्त्र में उनकी अद्भुत पकड़ थी, किंतु इतिहास के ज्ञान ने उनके मन में स्वतंत्रता व प्रजातंत्र के प्रति असीम निष्ठा उत्पन्न की। बड़े भाई पर और अधिक बोझ न पड़े, इसलिए उन्होंने आईसीएस इंजीनियरिंग, वकालत जैसे लाभदायक अवसरों को छोड़ दिया एवं सन अठारह में पुणे के न्यू इंग्लिश कॉलेज में अध्यापन कार्य करने लगे और अपने सहयोगी एन जे बापट के साथ मिलकर अंक गणित की एक पुस्तक संकलित की, जो आगे चलकर बहुत लोकप्रिय हुई, जिसका अनेक भाषाओं में अनुवाद भी हुआ। सन अठारह में 20 वर्ष की उम्र में गोपाल कृष्ण गोखले ने सक्रिय रूप से समाज सेवा और राजनीति में प्रवेश किया। उन्होंने अपना प्रथम भाषण अंग्रेजी हुकूमत के अधीन विषय पर कोल्हापुर में दिया। गोखले जी लोगों में राष्ट्रीयता की भावना के लिए शिक्षा को आवश्यक मानते थे। विभिन्न पदों पर कार्य करते हुए सामाजिक जीवन में चेतना के संचार हेतु एवं गरीबों की स्थिति में सुधार के लिए सन 1905 में गोखले जी ने सर्वेंट ऑफ इंडियन सोसाइटी की स्थापना की, जिसका उद्देश्य आदिवासियों का उत्थान करना, अकाल पीड़ितों की मदद करना, स्त्रियों को शिक्षित करना, विदेशी शासन से मुक्ति के लिए संघर्ष करना था। कार्यकर्ताओं पर उनका बहुत गहरा प्रभाव था, जिसे देखकर किसी ने टिप्पणी भी की, केवल एक गोखले से ही हमारी रूह कांपती है, उसके जैसे बीसीओ और बन रहे हैं, अब हम क्या करेंगे। गोखले जी के जीवन पर महादेव गोविंद रानाडे का प्रबल प्रभाव था। सन अठारह सौ सत्तासी में रानाडे के शिष्य बन गए वे। रानाडे ने उन्हें सार्वजनिक जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में पंद्रह वर्ष तक प्रशिक्षित किया और ईमानदारी व सार्वजनिक कार्यों के प्रति समर्पण और सहनशीलता का पाठ भी पढ़ाया। गांधी जी पर भी गोखले जी के विनम्र स्वभाव तथा जन जागरण हेतु किए गए प्रयासों का बहुत अधिक प्रभाव पड़ा। गांधी जी ने गोखले को अपना राजनीतिक गुरु मान लिया। गांधी जी उनके बारे में कहते थे, गोखले उस गंगा का प्रतिरूप हैं जो अपने हृदय स्थल पर सबको आमंत्रित करती रहती है और जिस पर नाव खेने पर उसे सुख की अनुभूति होती है। गोखले जी भी गांधी जी से बड़े प्रभावित हुए और उन्होंने बड़े भाई जैसा उन्हें सम्मान दिया। सन अठारह सौ नवासी में गोखले इंडियन नेशनल कांग्रेस में सम्मिलित हुए और अपनी ओजपूर्ण वाणी व दृढ़ संकल्प द्वारा भारतीयों की विचारधारा को वो व्यक्त करने लगे। सन 1905 में गोखले कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में लाला लाजपत राय के साथ इंग्लैंड गए और अपने 45 दिन के प्रवास के दौरान उन्होंने विभिन्न शहरों में प्रभावपूर्ण 45 सभाओं को संबोधित किया। श्रोता मंत्रमुग्ध होकर उन्हें सुनते थे। निसंदेह वे अपने भारत का पक्ष प्रभावपूर्ण ढंग से प्रस्तुत करने में सर्वाधिक सक्षम नेता थे। गोखले के विचारों का अलीगढ़ के छात्रों पर भी बहुत गहरा असर था। जब वे वहाँ भाषण देने पहुँचे तो वहाँ छात्रों ने उनकी बग्गी के घोड़े हटा दिए और स्वयं बग्गी में जुड़ गए। वे बग्गी को खींचते हुए गोखले जिंदाबाद, हिंदुस्तान जिंदाबाद के नारे लगाते हुए स्ट्रेची हॉल तक ले आए। अठारह सौ अट्ठानवे में मुंबई में प्लेग के प्रकोप के समय भी उन्होंने स्वयंसेवकों के साथ दिन रात पीड़ितों की सेवा की और सांप्रदायिक सद्भाव को बढ़ाने के लिए भरसक प्रयास किया। सरकार से मादक पदार्थों की बिक्री खत्म करने पर का भी अनुरोध किया। अधिक से अधिक भारतीयों को नौकरी देने, सैनिक व्यय को कम करने तथा नमक कर घटाने की मांग निरंतर वे उठाते रहे। उन्होंने निःशुल्क एवं अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा को प्रारंभ करने, कृषि तथा वैज्ञानिक शिक्षा को बढ़ावा देने, अकाल राहत कोष को सही ढंग से इस्तेमाल करने पर भी सरकार पर बार बार दबाव बनाया। दक्षिण अफ्रीका में रहने वाले भारतीयों के प्रति भी उनकी अत्यधिक सहानुभूति थी। वे उन पर होने वाले अन्याय अपने ऊपर अन्याय समझते थे।
सन 1912 में वे गांधी जी के निमंत्रण पर दक्षिण अफ्रीका गए। ऐसा पहली बार हुआ जब कोई भारतीय राजनेता प्रवासी भारतीयों की स्थिति को परखने के लिए भारत से बाहर गया हो। उन्होंने दक्षिण अफ्रीका की सरकार से जाति भेदभाव को समाप्त करने का आग्रह किया। बच्चों को देश की आज़ादी, सामाजिक सुधार और समाज सेवा हेतु वे अधिक अथक परिश्रम करते रहे और परिणामतः उनका स्वास्थ्य गिरने लगा। मधुमेह और दमा ने उन्हें घेर लिया। 19 फरवरी 1915 की रात्रि दस बज के पच्चीस मिनट पर उन्होंने अंतिम सांस ली। उन्होंने आकाश की ओर आँखें उठाई और हाथ जोड़कर प्रभु को प्रणाम करते हुए सदा के लिए आँखें मूंद ली। ऐसे गोपाल कृष्ण गोखले जी अपने कार्य और आदर्शों के कारण सदा अमर रहेंगे।